पांच साल पहले जो देश के सामने एक सपना दिखाया गया जूटी बातें रखी गई लोगों को बर्गलाया गया उसमें बहकर हमारे राजे के मासूम लोगों ने विश्वास करके भारतिय जनता पार्टी की सरकार बना दी सात्यों विश्वास पर ही दुनिया चलती है आपको लगा कि जैसे कॉंग्रेस पार्टी जो भी बात कहती है वो करके दिखाती है तो एक नई बात आई आपको लगा कि उसी तरह से शायद ये भी जो कह रहे हैं पूरा कर सकें लेकिन पांच साल आप लोगों के सारे सपने चखना चूर कर दिये किस किस की बात कहूं आप बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूँगी चंद बातें जरूर कहना चाहूंगी हमारे किसान हमारा गरीब आदमी किसानों के दर्द को पूछे इन्हों ने कहा हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे यह तो आप जानते हैं कि आपकी आमदनी दुगनी हुई है या आधी रह गई यह आपको जब पेमेंट भी करते हैं चेक भी देते हैं तो 2020 की तारिक डाल कर चेक देते हैं किसानों का इन्होंने कौन सी आपकी आमदनी दुगनी करनी है भीमे के नाम पर नीजी कमपनियों का फायदा स्वास्ते स्कीम के नाम पर नीजी कमपनियों का फायदा हर चीज में इन्होंने नीजी कमपनियों का फायदा करना है कल ही जो वित मंत्री है श्रीमती सीता रमन जी कि कि जो बड़े बड़े कॉर्परेट हैं उनका टैक्स इन्होंने कम कर दिया उनका तो कम कर दिया लेकिन जो ये हमारे कामगार लोग बैठे हैं किसान हैं मजदूर हैं इनको क्या मिला आज हमारे किसान 152 डी जो हमारा नैशनल हाइवे है उसके मुआवजे के लिए हरताल प बैठे हैं चार हमारे साती अपनी जान गमा बैठे हैं लेकिन इस इस सरकार के आख कानों पर जू तक नहीं रेंग रहें कहां ये आपकी पीड़ा को समझेंगे ये आपके दर्द को कभी नहीं समझ सकते तो साथियों ये वक्त आ गया हमारे गरीब भाई मैं बताना चाहू कि हमारे दलित वर्ग को कि हमने हमारे समय में जब हमारी सरकार थी अपने सफाई करमचारी भाईयों के लिए हमने मेला ढोने के खिलाफ एक बहुत सक्त कानून पास किया था लेकिन आज के दिन भी हम हर रोज पढ़ते हैं कि सफाई करमचारी भाईयों को सिवर के अंदर उतार दिया जाता है और वहाँ पर किस तरह से उनकी जान चली जाती आपको मैं याद दिलाना चाहूंगी कि अभी चन्द दिन पहले दिल्ली में एक बहुत ही प्राचीन संद्गुरु रविदाश्ची का मंदिर था 1507 में जब संद्गुरु रविदाश्ची वहाँ पर आये तो उनके प्रवचन सुनने खोद सुल्तान सिकंदर लोदी वहाँ पर गए थी तब से वो मंदिर वहाँ पर है और अनेकों सादू संतों की वहाँ पर समाधियां भी थी लेकिन इस सरकार की गलत मीतियों के कारण इन्होंने सही प्लानिंग नहीं की प्लान को ये बदल सकते थे अगर चाहते जो की आप देखते हैं की हर रोज बदल दिया जाता है लेकिन इस सरकार ने नहीं किया और उन मंदिरों उस मंदिर को और उन समाधियों को ढढ़ा दिया गया है तो ये हमारे किसी भी वर्ग के नहीं हो सकते और साथियों रोज अखबार खोलें तो क्या नज़र आता है तीन चीज़ नज़र आती है एक तो इस सरकार के इश्तिहार बड़ी बड़ी ढिंगे मारना दूसरी बात है कि कितना अपराद बढ़ गया है सारा अखबार हर एक पन्ना भरा हुआ होता है कहीं लूट पाट कहीं चोरी डकैती कहीं हत्याएं क्राइम का ग्राफ बढ़ता जा रहा है हर्यान आज पुरे देश में शर्मसार है कि सबसे ज्यादा अपराद हमारे यहां होते हैं इस इस साल में आज तक ब्यासी हत्याएं हो चुकी है बालातकार जैसे अनेकों संगीन मामले होते मेरी माताएं बेहने यहां पर बैटी बचाओ बेटी बढ़ाओ की बात करते हैं लेकिन इनके हर नारे की तरह ये भी खोकला थाबित हो चुका है बेटीों की सुरक्षा आज एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुकी है माताएं बेहने पूरा समाज पूछने लगा है कि हमारी बेटीों को सुरक्षा क्यों नहीं मिल रही तो यह सरकार की जो जिम्मेदार है उससे तो पीछे हटते हैं क्योंकि कोई स्थितिन के काबू की नहीं इनको केवल चश में पहन कर आता है जो यह देखना चाहते हैं साथियों ट्रकों में घूम कर प्रदेश बर में इदर उदर जाकर अनेकों नारे देकर बात असली सामने नहीं आ सकती अब समय आ गया है जब परदाफाश करना पड़ेगा यह कहते हैं देश को आगे बढ़ा रहे हैं देश को आगे कैसे बढ़ाएंगे जब आरतिक मंदी इतनी हो गई है और आज आपने ठीक है टैक्स जरूर कम किया लेकिन आप ये बता दीजिए कि जो डेड़ लाख टैक्स में कमी आएगी वो कहां से लेकर आएंगे लोगों के जो काम होने चाहिए वो कल्यान के वो उसके लिए पैसा आप कहां से लेकर आएंगे हमारे युवाओं को मेरे युवा खड़े हैं यहां पर साथ आपको नौकरी चाहिए चाहिए नौकरी तो क्या मिल रही है नौकरी सरकारी नौकरिय या तो कौन सी नौकरी मिलेगी हमारे युवाओं का भवेशे अंधकार में डाल रहे है तो साथियो और ज्यादा ना कहते हूं मैं आप से यही अपील करूंगा आप सभी कॉंग्रेस के कारिय करता है कॉंग्रेस के स्थम्भ पांग साल से आप मेहनत कर रहे हैं कॉंग्रेस को मजबूती आपने दी है और कॉंग्रेस को मजबूत आप लोगों के पसीने ने किया है आज भी इतनी गर्मी में आप यहां पर इतनी सुबा से यहां पर बैठे हैं यह आप लोगों का लगाओ है सोनिया गांधी के प्रती, कॉंग्रेस पार्टी के प्रती, स्तिरंगे के प्रती, कॉंग्रेस की विचार धारा के प्रती तो साथियो इस विचारधारा को हमने बचा कर रखना है अगर ये विचारधारा नहीं बचेगी तो देश और समाज नहीं बच सकता तो ये अब हमारे सब के लिए इम्तिहान की घड़ी है परीक्षा की घड़ी है और मैं आपको विश्वास दिलाना चाहूं हमारा प्रयास होगा हमारा प्रयास होगा कि हम तिक्तों का फैसला करें जल्दी करें मैं जानती हूं कि बहुत से हमारे काविल दोस्त हैं बहुत से हमारी काविल बेहने हैं जो चुनाव लड़ना चाहती है और जो डिजर्व भी करती है इनको टिकेट मिलना चाहिए बहुत से साथियों को लेकिन साथियों आप ये भी जानते हैं कि टिकेट तो एक को मिलता है हमारा प्रयास होगा हमारा प्रयास होगा कि हम समाज के सभी वर्गों का ध्यान रखे हमारा प्रयास होगा कि हम जो हमारे अनुभवी साथी हैं उनका दिहान रखे हमारा प्रयास होगा कि हम युवाओं को नए चेहरों को सामने लेकर आएं क्यूंकि आपने मेहनत कि और आपका भविशे आगे होना चाहिए और अगर आप हमारे नौजवान साथी कॉंग्रस पार्टी में उर्जा लाते हैं तो आने वाले वक्त में कॉंग्रस पार्टी को और ज्यादा मजबूती मिलेगी तो हमारी इच्छा है कि हम अपने नए चेहरे युवाओं के चेहरे भी सामने लाएं और हमारी बेहने है बेहने भी कम नहीं है और अगर मुझे बनाया है हमारी अध्यकशा सोनिया गांदी जी है और हर्याना में मुझे ये बागडूर संभाली है कॉंग्रेस पार्टी की तो साथियों बुरा मानने की बात नहीं है बुरा मानने की बात नहीं है मेरा प्रयास होगा मेरा प्रयास होगा कि मैं महिलाओं को और ज्यादा मौका दूँ युवाओं को और ज्यादा मौका दूँ तो आप सब का मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ हमारी चोटी बेहन शुरुती है आपने इनका साथ दिया लेकिन इस बार एक ऐसी जूटकी आंधी चली जिसमें भई हम सारे ही बैगे सारे ही डैगे लेकिन अब वक्त है चार महिने बाद पांच महिने बाद में हवा एकदम बदल चुकी है ये चारों और नजर आ रही है बाद तो इस बदलती हवा का रुख सबको पहचानना है आप सबने कॉंग्रेस के सचे सिपाईयों ने घर घर में जाना होगा सिर्फ ऐसे नारे लगा के गाड़ियों में बैठ कर चुनाओ नहीं लड़ा जाएगा आपको घर का हर घर का दर्वाजा खटखटाना होगा मेरी बेहने हैं बेहनों से बात करनी होगी घरों में जाके मेरे युवा साथी है सारे युवा पीड़ी को अपने असलियत बतानी है इस सरकार की गलत नीतियों की हमारे करमचारी भाई है उनके साथ क्या जियातियां हो रही है वो सब को दिख रहा है उनको कैसे लाठियां पढ़ती है हर रोज तो साथियो एक-एक हमारे साथी ने मेरे बहने भाई ने ये सारी जिम्मेवारी अपने अपने कंधों पर लेनी तभी बात बनेगी तो आप सभी का आज यहाँ पर जो इतना बढ़िया ये कार्य करम, ये कार्य करता समेलन आपने और्गिनाईज किया है तो दान सिंग जी के बारे में एक बात जरूर कहना चाहूंगी कि ये तो बहुत ही नौजवान थे उस वक्त लेकिन मेरे पिता जी के पक्के चेले थे, वो इनसे बहुत स्ने करते थे तो आप सभी, आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूं, जेहिन धन्यवाद मैं जी